Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान पटवार भर्ती परीक्षा, राजस्थान REET भर्ती परीक्षा और राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा के लिए राजस्थान इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपनी चार क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों इसमें पाँचवें नंबर की क्लास है। दोस्तों अपन ने मेवाड़ का इतिहास के सारे के सारे क्वेश्चन है वो पढ़ लिए थे, मारवाड़ के इतिहास के अपन पढ़ रहे थे क्वेश्चन, ठीक है। तो वीडियो आपको पूरा देखना है। रोजाना अगर आप मेरे साथ में चलते जाओगे तो दोस्तों आपकी जो तैयारी है वो बहुत ही सॉलिड हो जाएगी, ठीक है। दोस्तों Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी अपने दोस्तों के पास में जरूर करें। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न, बीकानेर के किस शासक ने गिरी सुमेल या सुमेल गिरी के युद्ध में शेरशाह शेरशाह सूरी की सहायता की थी? तो बीकानेर का ऐसा कौन सा शासक था जिसने गिरी सुमेल का जो युद्ध हुआ था उसमें शेरशाह सूरी की सहायता की थी? तो दोस्तों दो व्यक्ति थे, क्या नाम था उनका? एक तो बीकानेर का था और एक मेड़ता का था, मैंने आपको क्लास में बताया था। तो दोस्तों देखो, बीकानेर का तो था राव कल्याणमल, ठीक है, बीकानेर का तो था राव कल्याणमल और मेड़ता का था वीरमदेव, ठीक है, मेड़ता का वीरमदेव और बीकानेर का राव कल्याणमल। तो इसमें बीकानेर का पूछा है तो बीकानेर का चार नंबर का ऑप्शन हो जाएगा राव कल्याणमल, ठीक है। ये दोनों ही शेरशाह सूरी को मालदेव के खिलाफ आक्रमण करने के लिए उकसाते हैं, ठीक है, और शेरशाह सूरी की शरण में चले जाते हैं, क्योंकि इन दोनों का जो राज्य है वो मालदेव ने छीन लिया था। वीरमदेव से मेड़ता छीन लिया था और राव जैतसी शासक था बीकानेर का, तो राव जैतसी को मार दिया था और बीकानेर अपने कब्जे में ले लिया था। और राव जैतसी का बेटा था कल्याणमल, और कल्याणमल कहाँ चला गया था? शेरशाह सूरी की शरण में, ठीक है। सेकंड नंबर प्रश्न है, बीकानेर के प्रसिद्ध किले का निर्माणकर्ता किसे कहा जा सकता है? तो दोस्तों बीकानेर के प्रसिद्ध किले का निर्माण करता है वो किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन दोस्तों आपके सामने है, राय सिंह, अनूप सिंह, दलपत सिंह, गंगा सिंह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों किसको? तो राय सिंह को कहा जाता है दोस्तों बीकानेर के प्रसिद्ध किले का निर्माणकर्ता, ठीक है। देखो राय सिंह द्वारा निर्मित इस भव्य किले को जमीन का जेवर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जमीन का जेवर, ठीक है, याद रखना। कौन से किले को कहा जाता है? तो बीकानेर के किले को कहा जाता है। और बीकानेर में कौन सा किला है? तो जूनागढ़ का किला है, ठीक है। नागौर के शासक अमर सिंह राठौड़ व बीकानेर के राजा, ठीक है, बीकानेर के राजा करण सिंह के मध्य कौन सा युद्ध हुआ था?
तो दोस्तों मैंने आपको बताया था, एक युद्ध के बारे में बताया था और उस युद्ध का नाम दूसरा है लेकिन कारण कोई और है, ऐसा मैंने आपको क्लास में बताया था। तो दोस्तों नागौर के शासक अमर सिंह राठौड़ और बीकानेर के करण सिंह के मध्य कौन सा युद्ध हुआ था? तो उसका नाम है दोस्तों वो है मतीरे की राड़। ठीक है, मती मतीरे की राड़ नामक युद्ध हुआ था 1644 में। ठीक है, 1644 ईस्वी में मतीरे की राड़ नामक युद्ध हुआ था। ठीक है, और जिसमें अमर सिंह राठौड़ की विजय हुई थी। और ये युद्ध है ये दोस्तों एक गांव था, मैंने आपको क्लास में बताया था, यहाँ भी बता देता हूँ। एक गांव था जाखणिया। ठीक है, ये जाखणिया गांव था दोस्तों, और इस जाखणिया गांव को लेकर विवाद चल रहा था कि ये नागौर में है और नागौर वाले कहते थे नागौर में है और बीकानेर वाले कहते थे बीकानेर में है। मेन ये जाखणिया गांव था और इस जाखणिया गांव के विवाद के कारण दोस्तों काफ़ी बार पहले भी लड़ाई हो चुकी थी, लेकिन बड़ी लड़ाई हो गई और फिर नाम दे दिया गया इसको मतीरे की राड़। ठीक है, बहाना बना लिया कि ये तरबूज है, ये इधर लगी है, मतीरा है, ये नागौर की सीमा में लग गया या बीकानेर की सीमा में लग गया तो इधर लगा क्यों, ये तरबूज हमारा है, फलाना है, दिख रहा है। ये दोस्तों ऐसे तरबूज के ऊपर कभी इतनी भयंकर लड़ाई नहीं होती कि लोग मर जाएं। ठीक है, जाखणिया गांव था और इसको नाम दे दिया गया मतीरे की राड़। ठीक है, चार नंबर का प्रश्न है, बीकानेर के किस शासक ने बाबर के पुत्र व लाहौर के शासक कामरान को युद्ध में पराजित किया था? तो दोस्तों बीकानेर का एक शासक था जिसने बाबर का तो पुत्र और बाबर का पुत्र था जिसका नाम था कामरान। ठीक है, और कामरान था लाहौर का शासक, उसको दोस्तों युद्ध में पराजित कर दिया था। बीकानेर के शासक का नाम बताना है तो वो शासक कौन है? तो दोस्तों देखो ये वही है जिसको मालदेव ने मार दिया था पाहेबा के युद्ध में। कौन था? तो राव जैतसी। ठीक है, दो नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। राव जैतसी ने दोस्तों बाबर के पुत्र और लाहौर के शासक कामरान को युद्ध में पराजित कर दिया था। ठीक है, देखो राव जैतसी ने 26 अक्टूबर 1534 को, कब? 1534 को कामरान की सेना को हराया था। इस युद्ध का वर्णन बिट्ठ सूजा की पुस्तक राव जैतसीरो छंद में मिलता है।
पाँच नंबर प्रश्न है, बीकानेर के किस प्रसिद्ध शासक ने जीवंत पर्यंत मुगलों की सेवा की थी? तो उसका नाम था दोस्तों महाराजा राय सिंह, ठीक है। दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखो, महाराजा राय सिंह अकबर के सबसे विश्वस्त योद्धाओं में से एक थे। अकबर ने उन्हें पंद्रह सौ बहत्तर में जोधपुर राज्य का प्रशासक भी नियुक्त किया था। कब किया था? पंद्रह सौ बहत्तर में जोधपुर राज्य को प्रशासक, जोधपुर राज्य का प्रशासक भी नियुक्त किया था, ठीक है। सिक्स नंबर प्रश्न है, जयपुर रियासत के बाद राजस्थान की कौन सी, जयपुर रियासत के बाद राजस्थान की, जयपुर रियासत के बाद राजस्थान की कौन सी दूसरी रियासत, ठीक है, ये थोड़ा सा प्रश्न गलत है, दूसरी रियासत के संबंध मुगलों से बहुत अधिक अच्छे रहे, ठीक है। तो अपने को यह बताना है कि जयपुर के बाद ऐसी कौन सी रियासत है जिसके संबंध है वो जयपुर के बाद में मुगलों से बढ़िया रहे, अच्छे रहे, ठीक है। तो दूसरे नंबर पे कौन है? तो वो है बीकानेर, ठीक है। बीकानेर वाले और ये जयपुर वाले, ये दोनों दोस्तों चिपके पड़े रहते थे, किनके? मुगलों के। पता नहीं मुगल क्या देते थे इनको, कौन सी घूटी पिला रखी थी कि ये पूरा कच्छावा वंश, ये ये भी दोस्तों, ये तो शुरू से लेके एंड तक ही मुगलों से चिपके रहे। बीकानेर वाले फिर भी थोड़ा गंगा सिंह, बीकानेर वाले चलो इतने नहीं थे, इतने नहीं, लेकिन वो भी थे। और मोटा राजा उदय सिंह के बाद में सारी, चलो छोड़ो, अपने को इसमें याद रखना है कि जयपुर के बाद में बीकानेर का नंबर आता है, ठीक है। निम्न में से कौन सा ग्रंथ बीकानेर नरेश महाराजा अनूप सिंह द्वारा रचित है? तो अनूप सिंह द्वारा रचित कौन सा ग्रंथ है? तो उसका नाम है दोस्तों देखो काम प्रबोध, अनूप विवेक और अनुपोदय, ये तीनों के दो तीनों ग्रंथ हैं, ये दोस्तों महाराजा अनूप सिंह द्वारा रचित हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन उक्त सभी। आठ नंबर का प्रश्न है, किशनगढ़ की राठौड़ वंश की रियासत की स्थापना किसने की थी? तो किशनगढ़ की राठौड़ वंश की रियासत की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों जोधपुर शासक मोटा राजा उदय सिंह के पुत्र किशन सिंह ने किशनगढ़ की स्थापना, किशनगढ़ की स्थापना, किशनगढ़ में राठौड़ वंश की स्थापना की थी, ठीक है। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नाइन नंबर प्रश्न, निम्न में से किस राजपूत जाति का जन्म अग्निकुंड सिद्धांत के अनुसार नहीं हुआ? ठीक है, तो दोस्तों अपने को बताना है कि वो कौन सी राजपूत जाति है जिसका जन्म है वो अग्निकुंड सिद्धांत के अनुसार नहीं हुआ। तो दोस्तों देखो, मैंने आपको बताया था दो प और दो च। अब देखो किसमें नहीं है च, तो यहाँ पे देखो च चौहान चालुक्य सही है, ठीक है, चौहान और चालुक्य दो बार च आ गया, ठीक है। राठौड़ प्रतिहार, तो इसमें राठौड़ नहीं आएगा दोस्तों, ठीक है, तो इसमें परमार आएगा। क्या आएगा? परमार। देखो एक पे में थे वो पे में हो गया प्रतिहार और दूसरे पे में हो गया परमार, ठीक है, तो दो पे और दो च, राठौड़ इसमें नहीं आएगा। तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। दस नंबर प्रश्न है, मारवाड़ के राठौड़ वंश के संस्थापक व आदि पुरुष कौन थे? तो दोस्तों कौन थे? तो वो थे राव सिंहा। दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तीन नंबर सॉरी ग्यारह नंबर का प्रश्न है, गिरी सुमेल के युद्ध के बाद शेरशाह सूरी ने जोधपुर दुर्ग का प्रबंध किसे संभाल किसे संभलाया? जो गिरी सुमेल के युद्ध के बाद शेरशाह सूरी ने जोधपुर दुर्ग का प्रबंध किसे संभलाया? तो वो संभलाया था दोस्तों किसको? खवास खा को। किसको? खवास खा। तीन नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। बारह नंबर का प्रश्न है, जोधपुर शासक अजीत सिंह द्वारा जोधपुर विजय के पश्चात अपनी लड़की का विवाह सवाई जयसिंह के साथ किया, उसका नाम क्या था? ठीक है, देखो समझौता हुआ था एक, ठीक है, और वो समझौता क्या था? वो समझौता था दोस्तों देबारी का समझौता, जिसमें उस समझौते के तहत है वो दोस्तों जोधपुर के शासक अजीत सिंह द्वारा जोधपुर विजय के पश्चात अपनी लड़की का विवाह है सवाई जयसिंह के साथ किया गया। उसका नाम था, उसका नाम था दोस्तों क्या? सूरज कंवर। क्या नाम था? सूरज कंवर। एक नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। तेरह नंबर प्रश्न है, मंडोर के प्रतिहार शासकों का मूल पुरुष कौन था? तो मूल पुरुष था दोस्तों इसमें कौन? हरिश्चंद्र, ठीक है, एक नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। चौदह नंबर प्रश्न है, मंडोर को निम्न में से किस शासक ने राजधानी बनाया? तो किस शासक ने राजधानी बनाया? तो राव चुंडा ने दोस्तों मंडोर को राजधानी बनाया था।
पंद्रह नंबर का प्रश्न है, सन पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी में गिरिसुमेल युद्ध किन किन के मध्य हुआ था? तो ये हुआ था राव मालदेव और शेरशाह सूरी के मध्य यह युद्ध हुआ था। दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा, आप सभी को पता है, ठीक है। गिरिसुमेल स्थान वर्तमान में किस जिले में आता है? तो ये वर्तमान में दोस्तों कौन से जिले में आता है? तो ये पाली जिले में आता है, ठीक है। नेक्स्ट है, गिरिसुमेल के युद्ध में कौन कौन से वीर सेनानायक मारे गए थे? तो दोस्तों देखो, जेता और कुपा, ठीक है, जेता और कुपा दो वीर सेनानायक थे, ये दोनों दोस्तों मारे गए थे, ठीक है, ये दोनों मारे गए थे और अविश्वास के कारण है वो मालदेव पीछे हट गया था। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठारह नंबर प्रश्न है, राव मालदेव ने बीकानेर के किस नरेश को हराकर बीकानेर पर अधिकार कर लिया था? राव नरेश ने, सॉरी, राव मालदेव ने बीकानेर के किस नरेश को हराकर बीकानेर पर अधिकार कर लिया था? तो मैंने आपको बताया था एक युद्ध हुआ था पंद्रह सौ बयालीस में, जिसका नाम था पाहेबा का युद्ध। और पाहेबा के युद्ध में दोस्तों मालदेव ने, मालदेव और बीकानेर के शासक राव जैतसिंह के मध्य युद्ध हुआ था और जिसमें जैतसिंह मारा गया था और इनका बेटा कल्याणमल है वो दोस्तों शेरशाह सूरी के पास में चला गया था। तो दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। उन्नीस नंबर प्रश्न है, वीर दुर्गादास राठौड़, वीर दुर्गादास ने राठौड़ वंश के लिए शिशु राजकुमार अजीत सिंह को सिरोही में किसके पास रखा था? तो दोस्तों सिरोही में किसके पास में शरण मिली थी अजीत सिंह को? ठीक है, तो दोस्तों एक पुष्करना, पुष्करना ब्राह्मण थे जिस, जिनका नाम था जयदेव, ठीक है, पुष्करना ब्राह्मण थे जयदेव, और उनके पास में दोस्तों अजीत सिंह को शरण मिली थी, ठीक है। चार नंबर ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। राव मालदेव जोधपुर की गद्दी पर बैठे तो उस समय दिल्ली पर किसका शासन था? तो देखो दिल्ली पर उस समय किसका शासन था? तो ये बात है दोस्तों 1532 की, ठीक है। और 1532 में जोधपुर दिल्ली का शासन शासक कौन था? तो 1530 से लेके 1540 तक हुमायूं का शासन था। किसका शासन था? हुमायूं का शासन था, ठीक है। और फिर दोस्तों 1555 से लेके और 1556 तक फिर हुमायूं का शासन था, यानी कि बीच के जो 15 वर्ष है उसमें सूर्य वंश का शासन रहा था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हुमायूं, दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। 21 नंबर प्रश्न है, सूरी मेवाड़ में दासी पुत्र बनवीर को हटाकर महाराणा उदय सिंह को सिंहासन पर बैठाने में निम्न में से किसने सहायता की थी? ठीक है, देखो ये सूर्य कहाँ से आ गया प्रश्न में, टाइपिंग करने वाले सही टाइप नहीं करते, ठीक है। देखो मेवाड़ में दासी पुत्र बनवीर को हटाकर महाराणा उदय सिंह को सिंहासन पर बैठाने में निम्न में से किसने सहायता की थी? ठीक है, ये बताना है अपने को। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? वो है राव मालदेव ने सहायता की थी, ठीक है। दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। बाईस नंबर प्रश्न है, राव चंद्रसेन की समाधि कहाँ स्थित है? तो राव चंद्रसेन की समाधि है वो कहाँ पर स्थित है? तो ये दोस्तों सचियाप, सचियाप में स्थित है। और ये कहाँ पर है? तो मैं आपको बता दूं कि सारण की पहाड़ी पाली में, ठीक है, यानी कि सारण पाली में दोस्तों राव चंद्रसेन की समाधि है वो बनी हुई है, ठीक है। और आप सभी को पता है कि राव चंद्रसेन को प्रताप का अग्रगामी और मारवाड़ का प्रताप भी कहा जाता है। तेईस नंबर प्रश्न है, वह प्रथम राजपूत शासक कौन था जिसने अपनी रणनीति में दुर्ग के स्थान पर जंगल और पहाड़ी क्षेत्र को अधिक महत्व दिया था? तो वो किसने दिया था? तो वो दिया था दोस्तों राव चंद्रसेन ने, ठीक है। मैंने आपको भी बताया था कि मारवाड़ का प्रताप, प्रताप नहीं, जो प्रताप महाराणा प्रताप है वो दोस्तों मेवाड़ के शासक थे, वो ही, वो भी ऐसे ही कार्य करते थे और ये भी ऐसे ही कार्य करते थे। ये पहले करते थे लेकिन वो बाद में करता था, तो इसलिए प्रताप का अग्रगामी भी कहा जाता है राव चंद्रसेन को, और मारवाड़ का प्रताप भी कहा जाता है चंद्रसेन को। और मारवाड़ का भूला बिसरा राजा किसे कहा जाता है? तो वो आपको कमेंट में बताना है, वो भी चंद्रसेन को ही कहा जाता है, ठीक है। देखो महाराणा प्रताप का पथ प्रदर्शक किसे माना जाता है? महाराणा प्रताप का पथ प्रदर्शक किसे माना जाता है? तो दोस्तों राव चंद्रसेन को माना जाता है, ठीक है। देखो राव चंद्रसेन की मुगल विरोधी कार्यवाहियों के कारण उन्हें मेवाड़ का प्रताप का पथ प्रदर्शक भी कहा जाता है। मृत्युपरंत मुगलों से लोहा लिया था इन दोनों ने, ठीक है। आगे देखो पच्चीस नंबर प्रश्न है, सम्राट जहांगीर ने दल थम्बन की उपाधि किस राठौड़ शासक को प्रदान की थी? तो दल थम्बन की उपाधि है वो किस राठौड़ शासक को प्रदान की थी? तो राव गज सिंह, राव गज सिंह को दोस्तों दल थम्बन की उपाधि प्रदान की थी। किसने? सम्राट जहांगीर ने, ठीक है। नेक्स्ट, मारवाड़ के महाराजा जसवंत सिंह प्रथम का राजतिलक कहाँ हुआ था? तो ये राजतिलक है ये दोस्तों आगरा में हुआ था, ठीक है। दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, प्रतिहारों की जालोर शाखा के प्रवर्तक कौन थे? प्रतिहारों की जालोर शाखा के प्रवर्तक हैं वो कौन थे? तो वो थे दोस्तों नागभट प्रथम, ठीक है। तो देखो, प्रतिहार शासक नागभट प्रथम ने आठवीं सदी में भीनमाल पर अधिकार कर उसे अपनी राजधानी बनाया, जो उसने 730 से लेकर 760 तक इसको राजधानी रखी थी और शासन किया था नागभट प्रथम ने, ठीक है। ये अपन गुर्जर प्रतिहार पढ़ेंगे, उस समय पढ़ा दूंगा मैं आपको। अकबर ने नागौर दरबार कब आयोजित किया था? तो नागौर दरबार है वो दोस्तों नवंबर 1570 में नागौर दरबार आयोजित किया था, ठीक है। दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखो, इसका मूल उद्देश्य था राजस्थान के जितने भी राजपूत राज शासक थे उन सबको अपने अधीन करना था, ठीक है। और वैसे दिखावे में अगर देखा जाए तो अकाल राहत कार्यों के लिए यह दरबार लगाया गया था, ठीक है, वही है। उनतीस नंबर देखो, राजस्थान की निम्न में से किस रियासत पर राठौड़ शासकों का शासन नहीं था? राजस्थान की निम्न में से किस रियासत पर राठौड़ शासकों का शासन नहीं था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है, देखो जोधपुर में भी, बीकानेर में, किशनगढ़ में भी, प्रतापगढ़ इसका राइट आंसर हो जाएगा, चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर, ठीक है। प्रतापगढ़ पर सिसोदिया वंश को वंश के शासकों का शासन था। तीस नंबर प्रश्न है, किशनगढ़ रियासत के संस्थापक राव किशन जी किशन सिंह जी किनके पुत्र थे? तो दोस्तों मोटा राजा उदय सिंह, ठीक है, मोटा राजा उदय सिंह के पुत्र थे कौन? राव किशन सिंह जी। और राव किशन सिंह जी ने ही दोस्तों किशनगढ़ में राठौड़ वंश की स्थापना की थी। इकतीस नंबर प्रश्न है, जोधपुर नरेश जसवंत सिंह की मृत्यु के बाद उनके उत्तराधिकारी कुंवर अजीत सिंह ने वीर दुर्गादास की सहायता से जोधपुर का राज्य वापस कब प्राप्त किया? तो जोधपुर राज्य है वो कब प्राप्त किया अजीत सिंह ने वीर दुर्गादास की सहायता से? तो वो किया था दोस्तों 1707 ईस्वी में, ठीक है। और मैंने आपको बताया था 1707 ईस्वी में किया था, तो चार नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, जोधपुर के किस महाराजा ने अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार की थी? जोधपुर के महाराजों ने जोधपुर के किस महाराजा ने अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार की थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मान सिंह, ठीक है। मान सिंह ने दोस्तों 1818 में अंग्रेजों से संधि कर ली थी।
नेक्स्ट है तैंतीस नंबर प्रश्न है, जोधपुर दुर्ग का निर्माण किस तिथि को किया गया? तो जोधपुर दुर्ग का निर्माण है वो किस तिथि को किया गया? तो वो किया गया दोस्तों 12 मई चौदह सौ उनसठ को। 12 मई चौदह सौ उनसठ ईस्वी को जोधपुर दुर्ग का निर्माण किया गया था, ठीक है। चौंतीस नंबर प्रश्न है, मारवाड़ की राजधानी मंडोर से जोधपुर हस्तांतरण के समय वहां का शासक कौन थे? मारवाड़ की राजधानी मंडोर से जोधपुर हस्तांतरण के समय वहां के शासक कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों राव जोधा, ठीक है, राव जोधा। दो नंबर का ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पैंतीस नंबर प्रश्न है, जोधपुर के महाराजा अजीत सिंह की माता कौन थी? तो जोधपुर के महाराजा अजीत सिंह की माता है वो कौन थी? तो वो थी दोस्तों रानी जस कंवर यादवी, रानी जस कंवर यादवी वो थी दोस्तों अजीत सिंह की माता, ठीक है। आगे देखो छत्तीस नंबर प्रश्न है, राठौड़ वंश का शासनकाल किस क्षेत्र से संबंधित था? तो राठौड़ वंश का शासनकाल है वो किस क्षेत्र से संबंधित था? तो वो था दोस्तों मारवाड़ से संबंधित, ठीक है, मारवाड़ से संबंधित था राठौड़ वंश का शासनकाल, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन, ठीक है। आगे देखो सैंतीस नंबर प्रश्न है, राव बीका, राव बीका ने बीकानेर नगर की स्थापना कब की थी? तो राव बीका ने बीकानेर नगर की स्थापना है वो दोस्तों चौदह सौ अट्ठासी ईस्वी में की थी। बीकानेर शहर की स्थापना राव बीका ने, ठीक है। और ये जोधा के पांचवें पुत्र थे और अपने काका कांधल के साथ में और छोटे भाई के साथ में दोस्तों ये जोधपुर छोड़ के चले गए थे, ठीक है। तो एक नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अड़तीस नंबर का प्रश्न है, गिरी सुमेल युद्ध में बीकानेर के किस शासक ने शेरशाह सूरी की सहायता की थी? तो दोस्तों ये मैंने आपको पहले बता चुका हूँ किसने की थी, राव कल्याणमल ने, ठीक है। तो दो नंबर का ऑप्शन है वो सही उत्तर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है, बीकानेर के किस प्रथम शासक ने अकबर की अधीनता स्वीकार की थी? तो बीकानेर का प्रथम शासक कौन था जिसने अकबर की अधीनता स्वीकार की थी? ठीक है, तो देखो कौन था ये, राव कल्याणमल था ही ऐसा। पहले तो शेरशाह सूरी की अधीनता स्वीकार कर ली, शेरशाह सूरी के बाद में शासक बनता है हुमायूं, लेकिन हुमायूं एक साल तक ही रहता है। उसके बाद में दोस्तों अकबर शासक बनता है और उसके बाद में ये भी बन जाता है, ठीक है। देखो इन्होंने 1570 ईस्वी में नागौर, अकबर के नागौर दरबार में उपस्थित होकर उसकी अधीनता स्वीकार कर, कर ली थी। किसने? राव कल्याणमल ने, ठीक है। तीन नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा।
चालीस नंबर प्रश्न है, बीकानेर के किस शासक को जांगलधर बादशाह की उपाधि से सम्मानित किया गया? तो बीकानेर के कौन से शासक थे जिसको जांगलधर की उपाधि से सम्मानित किया गया? तो वो थे दोस्तों कौन? महाराजा कर्ण सिंह। ठीक है, तीन नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औरंगजेब द्वारा निम्न में से किसे माही भरातिव की उपाधि से सम्मानित किया गया था? तो माही भरातिव की उपाधि है वो किसको दी गई थी? वो दी गई थी दोस्तों महाराजा अनूप सिंह को। ठीक है, दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। बयालीस नंबर प्रश्न है, बीकानेर के किस नरेश ने ईस्ट इंडिया कंपनी से सुरक्षा संधि की थी? तो बीकानेर के ऐसा कौन सा शासक था जिसने दोस्तों ईस्ट इंडिया कंपनी से सुरक्षा संधि की थी? तो वो था दोस्तों इसमें सूरत सिंह। ठीक है, याद रखना, एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। बीकानेर के महाराजा राय सिंह को किस कृति में राजेंद्र कहा गया है? बीकानेर के महाराजा राय सिंह को किस कृति में राजेंद्र कहा गया है? तो दोस्तों एक देखो पुस्तक का नाम है करमचंद करमचंद्र वंशोत्कीर्तम काव्यम। ठीक है, ये एक पुस्तक है, उसमें दोस्तों कहा गया है राजेंद्र। ठीक है, किसको? राय सिंह को। देखो राजस्थान की निम्न में से कौन सी रियासतें ब्रिटिश काल में मराठों एवं पिंडारी आक्रमणों से बची रही? राजस्थान की निम्न में से कौन सी रियासतें ब्रिटिश काल में मराठों एवं पिंडारी आक्रमणों से बची रही? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कौन सा है? तो वो है इसमें जैसलमेर और बीकानेर। ठीक है, चार नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। अकबर ने किस अकबर ने किस सेनानायक को पंद्रह ईस्वी में जोधपुर पर आक्रमण करने के लिए भेजा था? तो किसे भेजा था पंद्रह में जोधपुर पर आक्रमण करने के लिए? तो दोस्तों हुसैन कुली खां को भेजा गया था। दो नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। छियालीस नंबर प्रश्न है, किस शासक को मुंशी देवी प्रसाद ने राजपुताने का कर्ण कहा है? राजपुताने का कर्ण राय सिंह, राज से राजपुताना। ठीक है, ये आपको ऐसे याद रख लेना है, एक नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। सैतालीस नंबर प्रश्न है कि बोलियो सूरी राजयूं मिरी घाट गमसाण, बोलियो सूरी राजयूं गिरी घाट गमसाण, मुट्ठी खातर बाजरी खो दे तो हिंदवान, ये वाक्य किसका था? यानी कि मैं एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए सारे हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता, ये वाक्य किसके थे? तो ये वाक्य थे दोस्तों शेरशाह सूरी के। ठीक है, एक नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऐसे निकाला था, हिंदी में निकाला था। ठीक है, आज भी किताब में लिखा हुआ है कि बोलो सूरी राजियों गिरी घाट गमसान, मुट्ठी खातर बाजरी खो दे तो हिंदवान। ठीक है, अड़तालीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से किसको मारवाड़ का भूला बिसरा शासक कहा जाता है? तो मारवाड़ का भूला बिसरा शासक किसे कहा जाता है? ये मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले ही, तो वो है दोस्तों राव चंद्रसेन। राव चंद्रसेन को मारवाड़ का भूला बिसरा शासक कहा जाता है। 49 नंबर प्रश्न है, वीर दुर्गादास राठौड़ ने मारवाड़ की गद्दी पर बैठने में किस शासक की सहायता की थी? तो आप सभी को पता होगा कि राव अजीत सिंह, यानी कि महाराजा अजीत सिंह की सहायता की थी मारवाड़ की गद्दी पर बैठने में, ठीक है। आगे देखो पचास नंबर प्रश्न है, सर टॉमस रो भारत किस वर्ष आए? तो सर टॉमस रो भारत है वो किस वर्ष आए? तो दोस्तों 1615 ईस्वी में ये भारत आए थे, ठीक है। एक नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये हो गई अपने मारवाड़ का जो इतिहास चल रहा था, जिसमें आज दूसरी क्लास है और टोटल अपनी आज पांचवी क्लास है, ठीक है। तो दोस्तों Aaradhya RAS Academy पर बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों के पास में दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, ठीक है। मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं तो आपको शेयर करने में आपका कुछ नहीं जाता दोस्तों। आपको ऐसी सुविधा है वो Aaradhya RAS Academy पर मिल रही है कि क्लासें भी चल रही है और क्लास के साथ में दोस्तों आपको टॉपिक वाइज महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज भी प्राप्त हो रही है, ठीक है। नहीं दोस्तों एक ये भी है कि जिसको जो चीज़ फ्री में मिलती है ना वो उसका कभी गुणगान नहीं करता, ठीक है। जिस चीज़ के पैसे लगते हैं ना, तो दोस्तों ये भारत है, यहाँ पे जिस चीज़ के पैसे लगते हैं ना, अगर आप पैसे दे के कोचिंग में पढ़ने जाओगे ना तो वहाँ पढ़ोगे। फ्री में आपको कोई चीज़ मिल रही है ना तो आप इतना इंटरेस्ट नहीं लोगे, जब जेब से पैसे लगेंगे ना तब पढ़ोगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे तो फ्री सुविधा मिल रही है आपको, क्लास भी मिल रही है और प्रश्नों की सीरीज भी मिल रही है। ऐसी सुविधा दोस्तों कहीं पे नहीं मिलेगी आपको। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे, बेल आइकन को दबाएं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।